हालो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे omcap क्या होता है अगर आपके पास open की कोई वीडियो आई इसे open की phone में अगर आपको यह लिखा आता है omcap की तरफ से एक notification आता है omacap है से basically और उसमें लिखा है confirming negation और उसमें app browser access point name यह basically कुछ आता है तो यह basically notification आता क्यों है इसको remove कैसे करना है वो इस वीडियो में जाने तो like और चैनल को subscribe अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा सीधी और simple वहाशा में समझेंगे यह आखिर होता क्या है और कैसे काम करता है आप एकस को अगर इस तरीके से स्वाइप करते इस तरीके से तो यह स्वाइप यह से हो जाएगा और रिमूओ हो जाएगा लेकिन यह बार बार आता क्यों है और यह basically इसका मतलब क्या है तो जैसे हमारे फोन की कोई भी जैसे network की setting होती है access point यह अगरा तो जो setting अगरा होती है उस type से आता है basically इसका जो मतलब effect है वो हमारी phone पर नहीं पड़ता है लगबख सभी phone में चाहे oppo की हो या फिर realme, redme की जो device है उसमें यह आ जाता है और एक तरीके से थोड़ी देर के लिए refresh करने के लिए ठीक है यह बस आपके device को थोड़ा सा refresh करेगा आपका जो internet access है या फिर internet है उसको सही करने के लिए या फिर internet access जो है सही करने के लिए आता है इसका कोई भी effect वगिर आपके device पर इंटरनेट पर नहीं पड़ेगा या फिर browser पर नहीं पड़ता है उमिर साब मैं आपको जान करिया आप इस समझ में आ गई होगी अगर आपको यह वीडियो आप